नमस्कार दोस्तों, शॉर्ट अपडेट। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहली बात तो वो है कि किसी को Cryptocurrency को लॉस में सेल नहीं करना है। एक रास्ता है हमारे पास, लॉन्ग टर्म होल्ड, पहला पॉइंट वो रहेगा। अब देखो यहाँ पर शॉर्ट में आज समझने वाले हैं कि Cryptocurrency का टैक्स लगेगा तो ए, कितना इंपैक्ट रहेगा हमारी Cryptocurrency इंडस्ट्री में। तो देखो फ्रेंड्स, सबसे पहले एक और अपडेट है, उसके बारे में बातचीत कर लेते हैं। यहाँ पर लास्ट में देखो, रसिया ने बिटकॉइन को एक्सेप्ट किया है अपनी गैस इंडस्ट्री के लिए, बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी न्यूज़ है। और दूसरी कंट्री भी देखो उतना ज़्यादा टैक्स नहीं लेती है। Cryptocurrency ट्रेडिंग का जो प्रॉफिट होता है उसके लिए कोई कंट्री इतना टैक्स नहीं लेती। अब देखो यहाँ पर इंडिया के बारे में बातचीत करेंगे तो इंडिया ने सीधा सीधा तीस परसेंट टैक्स, क्या सोचा यार, सीधा तीस परसेंट टैक्स। तो लोगों ने आवाज़ भी बहुत उठाया, बट अभी भी गवर्नमेंट ने सुना नहीं है, उसके लिए कोई रास्ता नहीं निकाला है। अगेन यहाँ पर लोगों को आवाज़ उठाना चाहिए, बड़े-बड़े लोगों को आवाज़ उठाना चाहिए। फॉर एग्जांपल हमारे निश्चल जी को आवाज़ उठाना चाहिए, दूसरे जितने भी इंडियन एक्सचेंज है सभी को आवाज़ उठाना चाहिए। बट यहाँ पर देखो अभी फ़िलहाल देखने को ये मिल रहा है, मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, देखने को ये मिल रहा है कहीं ना कहीं इंडियन एक्सचेंजों में से लोग एग्जिट मार रहे हैं और जा रहे हैं इंटरनेशनल एक्सचेंजों में। सबसे पहले उसे डर तो वही लग रहा है कि सबसे पहले टैक्स का प्रॉब्लम होगा, ये तो कुछ भी आने वाले टाइम में प्रॉब्लम होगा तो इंडियन एक्सचेंजों में प्रॉब्लम हो सकता है। तो लोगों ने क्या किया, ये एक्सचेंज से पैसा निकाल के दूसरे एक्सचेंज में डाल दिया। और बातचीत करें, जो लोग नए थे उन लोगों ने तो ऑलरेडी Cryptocurrency को लॉस में सेल करके बाहर निकल गए। तो वही बात है, अब नए लोग थे और वो मिडिल क्लास में आते थे, ऑलरेडी गरीब जैसे ही थे, तो उन लोगों ने क्या किया, लॉस में सेल करके बाहर निकल गए। तो देखो भाई, उसमें गरीबी में से भिखारी बना दिया, सही बात है, सही पॉइंट है। यहाँ पर देखो ये नहीं करना था, सबसे पहले सोच के करना था। ये तीस परसेंट टैक्स डायरेक्ट डाल देंगे तो लोग डर जाएंगे, लोगों का ही नुकसान होगा, इंडिया, इंडिया के लोगों का यहाँ पर नुकसान होने वाला है। सीधी सी बात है, ऐसा थोड़ी ना कि लोग टैक्स डालेंगे तो बाहर की कंट्री के लोगों का लॉस होगा, इंडिया का ही लॉस होगा, सबसे पीछे रहेगा इंडिया। तो थोड़ा सोचना चाहिए, इंडस्ट्री बहुत बड़ी है। देखो मोदी जी खुद कहते थे ब्लॉकचेन एक फ्यूचर है, तो देखो अभी ये ब्लॉकचेन एक फ्यूचर है तो ये क्या है, तीस परसेंट टैक्स, साथ ही साथ लॉस करेंगे वो तो देखेंगे नहीं, प्रॉफिट करेंगे वो हम देखेंगे, उसमें से हमें तीस परसेंट दे दो, तो सीधी सी बात है। अब देखो भाई यहाँ पर एक ही रास्ता है, आप लोगों को क्या करना है, लॉन्ग टर्म होल्ड करना है। जब तक टैक्स कम नहीं होता तब तक होल्ड करना है, क्योंकि ये टैक्स तो कम होगा ही होगा। अभी भले एक अप्रैल से एप्लीकेबल हो जाए, बट आने वाले टाइम में टैक्स कम होगा। जैसे जीएसटी में भी ऐसा ही हुआ था, पहले जीएसटी ज़्यादा था, फिर धीरे धीरे करके उस लोगों ने कम कर दिया।
तो टैक्स में भी ऐसा ही होगा, लोग आवाज़ उठाएंगे, पॉसिबल ही नहीं है तीस परसेंट पे करना। तभी तो इंडस्ट्री छोड़ दे, छोड़ देना चाहिए कि तीस परसेंट टैक्स रहेगा तो इस इंडस्ट्री में कुछ प्रॉफिट ही नहीं होगा। जो प्रॉफिट होगा वो तो गवर्नमेंट ले जाएगी, क्योंकि एक एक तरफ हम लॉस करेंगे, एक तरफ प्रॉफिट करेंगे। लॉस किया वो तो देखेंगे नहीं, प्रॉफिट किया वो देखेंगे, ऊपर से हमारा पैसा भी गवर्नमेंट लेके जाएगी, तो पॉसिबल नहीं है। तो हम होल्ड करते हैं, अब Wazirx में भी होल्ड कर सकते हो, बट मैं सोच रहा हूँ आप पर डिपेंडेड है, तो भी मैं सोच रहा हूँ इंटरनेशनल एक्सचेंज में थोड़ा होल्ड करें, Binance for example, Huobi Global. I hope ये अपडेट आपको पसंद आया होगा। डरना नहीं है, अभी पैनिक सेलिंग ओनली इंडियन एक्सचेंजों में मुझे दिख रहा है, बाकी तो पॉजिटिव मार्केट चल रहा है। Indian exchange for example Wazirx, coin DCX, ये सभी एक्सचेंजों में थर्टी फर्स्ट मार्च के अराउंड अराउंड पैनिक सेलिंग हो सकता है, या टैक्स कम नहीं होता या तो कोई सॉल्यूशन नहीं आता, तब की बात है। मैं बताऊंगा, आपको एक मौका भी मिलेगा, यहाँ पर थोड़ा बहुत फंड होगा, डिपॉजिट करके पहले से रखो, मौका भी मिलेगा सस्ती रेट में Cryptocurrency बाय करने के लिए। नहीं मिलता है तभी तो हमारा ही पैसा है, मिलता है तो अच्छी बात है। Good bye.